नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को शिवरात्रि का व्रत किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिवरात्रि के दिन श्रद्धा के साथ व्रत व पूजन करने से भगवान शिव की कृपा से बिगड़े काम बन जाते हैं और भगवान शिव की कृपा से सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। जिन लोगों के विवाह में समस्याएं आ रही हों, उनके लिए मासिक शिवरात्रि का व्रत बहुत शुभ फलदायी माना जाता है। मान्यता है कि इस व्रत से विवाह संबंधी समस्याएं दूर होती हैं व मन चाहे वर की प्राप्ति होती है। साल 2021 में अश्विन शिवरात्रि का व्रत 4 अक्टूबर 2021 को है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि चतुर्दशी की तिथि क्या रहेगी, निशिता पूजन का समय क्या रहेगा और क्या है पूजन की विधि। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो आगामी मासिक शिवरात्रि व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि पर व्रती को सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। पूजा घर की साफ सफाई करें। उसके बाद पूजा स्थान पर भगवान शिव के समक्ष धूप दीप प्रज्वलित करें। भगवान शिव को दूध, दही आदि से अभिषेक करने के बाद उन्हें गंगा जल से अभिषेक करें। शिव जी को उनकी प्रिय वस्तुएं भांग, धतूरा, बेलपत्र आदि अर्पित करें। भगवान शिव के साथ माता पार्वती को तिलक करें व फल फूल आदि अर्पित करें। भगवान शिव को चावल की खीर का भोग लगाएं और पूजा के बाद आरती करें। भगवान शिव के पंचाक्षरी मंत्र का जाप करें और शिव चालीसा का पाठ करें। अश्विन शिवरात्रि व्रत साल 2021 में 4 अक्टूबर 2021 दिन सोमवार को है। अश्विन कृष्ण चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ होगा 4 अक्टूबर की रात नौ बजकर पांच मिनट पर और समाप्ति होगी 5 अक्टूबर की शाम सात बजकर चार मिनट पर। निशिता काल पूजा का समय रहेगा 4 अक्टूबर 2021 दिन सोमवार को रात के ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। उपलब्धि रहेगी पूजा के लिए उनचास मिनट की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।